यूपी के लखनऊ में Love Jihad का मामला सामने आया है। चिन्हट पुलिस ने Love Jihad मामले में आरोपी युवक फैजल अहमद को किया गिरफ्तार। आरोपी फैजल अहमद ने अपना नाम अथर्व बताकर हिंदू युवती से शादी कर ली थी। शादी के बाद युवती पर धर्म परिवर्तन का दबाव भी बनाया। वहीं युवती के विरोध करने पर बुरी तरह से पिटाई भी की। साथ ही युवती ने जबरन शारीरिक संबंध बनाने का आरोप भी लगाया, जिसको लेकर युवती ने चिन्हट कोतवाली में आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। पुलिस ने आरोपी फैजल को गिरफ्तार कर अग्रिम कार्रवाई में जुट गई है। वहीं पूरे मामले पर क्या कुछ कहा प्राची सिंह डीसीपी पूर्वी ने, आप भी सुनिए।
दिनांक 3 सितंबर 2022 को चिन्हट थाने में एक महिला द्वारा एक कंप्लेन दी गई कि एक लड़के अथर्व सिंह ने उनको शादी का झांसा देकर उनके साथ प्राकृतिक अप्राकृतिक संबंध बनाए। महिला ने जब शादी का दबाव बनाया तो उन्होंने हिंदू रीति रिवाज से उनसे शादी की और शादी के बाद उस महिला को पता चला कि ये लड़का हिंदू नहीं बल्कि एक मुस्लिम है और उनका असली नाम फैजल अहमद है। उन्होंने अपना धर्म छुपा के उनसे शादी की और उनको झांसा दिया, जिसमें चिन्हट थाने में 692/22 मुकदमा अपराध संख्या दर्ज हुआ। 420, 376, 377, 323, 504, 506 IPC और इसके साथ ही सेक्शन 3, सेक्शन 5 उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन और सेक्शन 346 स्त्री अशिष्ट रूपण अधिनियम के तहत ये मुकदमा दर्ज हुआ है। डीसीपी ईस्ट क्राइम टीम द्वारा इसमें अरेस्टिंग की गई है। आगे की विधिक कार्रवाई इसमें की जा रही है।
कल आपने एक तहरीर दी है, तहरीर में क्या है और क्या हुआ है आपके साथ?
मेरे साथ नाम बदल के धर्म छुपा के जो है फ्रॉड हुआ है। इसमें पूरा मामला ये है कि मैंने एक जिम ज्वाइन किया था, गो फॉर जिम, विनीत खंड जयपुरिया के पास। तो उसमें एक जिम के संचालक हैं, उन्होंने मुझे योगा जॉब का ऑफ़र दिया था, योगा टीचर का। तो मैंने उनका ऑफ़र ले लिया था। उसके बाद उन्होंने शादी का प्रस्ताव रखा था, अपनी माँ से मिलाया। अपनी माँ से जब मिलवाया तो उन्होंने भी अपना धर्म और अपना नाम छुपाया, अपने आप को ठाकुर जाति का बताया। और ये पहले से विवाहित थे, इनका एक बच्चा है, ये भी बात मुझसे छुपाई गई। उसके बाद फिर जो है वो भी शादी के लिए मान गई और मैं भी मान गई थी। वापस फिर जिम में मेरे साथ जो है इन्होंने ज़बरदस्ती शारीरिक संबंध बनाए थे, जिसका वीडियो भी इन्होंने बना लिया था। ये बात तब मुझे पता नहीं थी। तो शारीरिक संबंध जब ये जबरन वाला जब ये किस्सा हुआ तो मैंने इन पर शादी का दबाव बनाया। तो इन्होंने जानकीपुरम स्थित सहारा स्टेट एक मंदिर में, आर्य समाज मंदिर में इन्होंने हिंदू रीति रिवाज से मुझसे शादी करी। वापस आने के बाद जब मैंने इनसे पूछा कि घर लेके चलो, तो इन्होंने बोला कि सबकी सहमति नहीं है, जब सबकी सहमति होगी तो हम आपको ले चलेंगे। उसके बाद मैं जो है ये यहाँ फ्लैट पे मुझे ले आए और यहाँ पे अप्राकृतिक तरीके से इन्होंने मेरे साथ मुख मैथुन वगैरह किया, इन्होंने शारीरिक संबंध बनाए। उसके बाद मेरी तबीयत बिगड़ी, मुझे उल्टियाँ हुई और फिर मैं बहुत परेशान रहने लगी, बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी। तो उसके बाद मैंने इनको बड़ा शक हुआ इनके ऊपर, तो मैंने जिम में जब पता करा तो उनके दो लड़कियों के बारे में पता चला, हिंदू लड़कियां, जिनको इन्होंने अपने प्यार के झांसे में फंसा के शारीरिक संबंध बनाए थे। उसके बाद उन पर मुझे शक हुआ कि इनका मोबाइल मैंने देखा तो उसमें वीडियो भी था जो इन्होंने बनाया था, निर्वस्त्र जो जिम का वीडियो था। तो मैंने जब इनसे पूछा तो उस पर ये भड़क गए, मारपीट गाली गलौज की और मैं उससे बोला कि हाँ, मेरा नाम फैसल अहमद है और मैं मुसलमान हूँ और तुम्हें मेरे साथ अगर जीवन यापन करना रहना है, शादी में रहना है तो धर्म परिवर्तन करना पड़ेगा। इनकी माँ ने भी ये दबाव बनाया था। उसके बाद मैं एकदम अवाक रह गई, मैं एकदम, मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूँ। उसके बाद फिर वही रोज़ का मारना पीटना, जलाने की धमकी देना, मारने की धमकी देना, गाली गलौज करना। उसके बाद फिर ये वापस यहाँ फ्लैट पे नहीं आया और मुझे मारने की धमकियाँ बार बार आती रहीं। तब मैंने ये कल जो है कमिश्नर ऑफिस महानगर में IPS Prachi ma'am को अपनी कंप्लेन दी है, तो उन्होंने यहाँ थाने में मेरी बहुत मदद की, बहुत सहायता करी। तो और जिनके माध्यम से मुझे इस पूरे केस को आगे ले जाने का हिम्मत मिली, वो डॉक्टर कृष्णा सिंह सर हैं। उन्होंने मुझे पूरा आश्वासन।